Hello everyone, welcome to this video. इस वीडियो में आज हम MargBooks में party wise purchase register report view करना सीखेंगे और साथ ही देखेंगे कि कैसे आप रिपोर्ट को ड्रिल डाउन कर सकते हैं। इसके लिए आप रिपोर्ट से इन्वेंट्री रिपोर्ट से परचेज पार्टी वाइज पर आएंगे तो इस तरह से Purchase Register report शो हो जाएंगी। आप चाहें तो यहाँ एडिट आइकॉन पर क्लिक करके पर्टिकुलर लेजर को मॉडिफाई भी कर सकते हैं और अगर चाहें तो लेजर डिलीट भी कर सकते हैं। आप यहाँ पर्टिकुलर पार्टी पर एंटर प्रेस करके या डबल क्लिक करके मंथ वाइज उनकी परचेजेस देख सकते हैं। आप चाहें तो यहाँ राइट साइड से डेट पर क्लिक करके डेट फिल्टर अप्लाई कर सकते हैं कि आप कब से कब तक का इस पार्टी का Purchase Register देखना चाहते हैं, तो उस पर्टिकुलर पीरियड का Purchase Register शो हो जाएगा। आप यहाँ पर्टिकुलर मंथ पर एंटर प्रेस करके पार्टी की उस मंथ की डिटेल देख सकते हैं और अगर आप यहाँ किसी रिकॉर्ड पर एंटर प्रेस करते हैं तो आपको उस पर्टिकुलर डेट का परचेज बिल शो हो जाएगा। आप चाहें तो इसे मॉडिफाई कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। तो इस तरह से सिंपली आप एंटर प्रेस करके रिपोर्ट को ड्रिल डाउन कर सकते हैं, यानी डिटेल रिपोर्ट देख सकते हैं। इस तरह दोस्तों, इस वीडियो में आपने party wise purchase register report view करना सीखा। Thanks for watching.